कल तक मैं आपसे जो बात कर रहा था वो अश्टांग हिर्दियम का एक हिस्सा था जिसमें आवो हवा तासीर रहने वाला इस्थान उसका महत्तु वहां की मिट्टी उसका महत्तु वगएरा वगएरा अब मैं सीधे आपके शरीर पर आ रहा हूँ बागवट जी मनुश शरीर के बारे में ये कहते हैं कि ये मनुश का शरीर सबसे महत्तु पूर्ण है और बहुत प्रयासों के बाद मिलता है ये आपने कई बार सुना होगा आपके पूर्व जनम के बहुत सत्कर्म हो तो आपको मनुष शरीर मिलता है और बागवट जी ने एक जगे कहा है कि आप ही हैं जो मोक्ष धारण कर सकते हैं ऐसा कहा जाता है इस देश में कि जानवरों में पशु पक्षियों में और कीडे मकोडों में मोक्ष की इस्थती नहीं आती मनुष योनी ही हैं जिसमें आप मोक्ष को प्राप्त कर सकते हैं तो उनकी मोक्ष की परिभाशा बहुत सुंदर है मोक्ष क्या है हम सब लोगोंने कई बार अलग-अलग समय अलग-अलग लोगों से सुना होगा कि मोक्ष ऐसा है, मोक्ष ये है बागवट जी की परिभाषा बिलकुल साफ और सरल सीधी है वो ये कहते हैं कि जो व्यक्ति, मनुष्य, इस्त्री हो या पुरुष कोई भी अपने दुखों को दूर कर ले और दूसरों के दुखों को दूर करने का काम करे वही मोक्ष का अधिकारी है जो व्यक्ति, मनुष्य, अपने दुखों को दूर करे और दूसरों के दुखों को दूर करने का सतत प्रयास करे उसमें सफलता मिले न मिले सफलता की बात नहीं कहते हैं वो, वो ये कहते हैं कि प्रयास करे इमानदारी से प्रयास करे तो उसको मुक्ष होता है मने इस परिभाशा को अगर आप थोड़ा व्यापक करें दुखों से मतलब क्या तो बागवट्टी जी कहते हैं कि तीन तरह के दुख सारी दुनिया में है मनुश्य को भी है हरेक को है एक तो देहिक दुख शरीर का दुख देहिक दुख दूसरा है देविक दुख भगवान का दिया हुआ कोई दुख जो आपके शरीर से अलग है भगवान ने आपको कोई दुख दे दिया अचानक से आप गरीब हो गए या अचानक से आपके घर में कोई दुरगटना हो गई, आग लग गई, धर्ती कम पा गया, भू कम पा गया, आपका घर तूट गया, सब कुछ तहस नहस हो गया, सुनामी आ गया, ये दैविक दुख और तीसरा और आखरी दुख है, भौतिक दुख, भौतिक दुख में सबसे ज़्यादा यही है, गरीबी, विरोजगारी, भुकमरी, तो वो बागवटी जी कहते हैं कि दैविक दैविक और भौतिक, तीनों दुखों से जो व्यक्ति मुक्त हो, और दूसरों को मुक्त करने का रात दिन प्रयास करे, वही मुक्ष का अधिकारी है, आगे के सूत्र में वो यह कहते हैं, कि अगर आपने अपने जीवन के तीनों दुख दूर कर लिए, और आप दूसरों के दुखों को दूर करने के लिए कुछ नहीं करते, तो माफ कीजिए, आप कभी भी मुक्ष के अ तपस्या करते हैं, तो उनकी जो तपस्या है हिमाले की, वो अपने दुखों को दूर करने तक सीमित है, अगर वो वापस हिमाले से लोटकर समाज के दुख को दूर नहीं करेंगे, तो किसी को भी मुक्ष नहीं होगा, बागबटी जी कहते हैं कि कोई सद ग्रहस्त व्यक्त ही है, वो स्वामी नहीं है, महात्मा नहीं है, तपस्वी नहीं है, लेकिन अगर वो अपने दुखों से दूर करते हुए, दूसरों के दुखों को दूर करने के काम में लगा हुआ है, तो वो कहते हैं कि वो तपस्या करने वाले से ज्यादा बहतर है, बले ही वो सद ग्रहस और वो यह कहते हैं कि ज्यादा समें बागवटची मानते हैं कि सद ग्रहस्त ही हैं जो दूसरों के दुखों को दूर करने में ज्यादा मदद कर सकते हैं क्योंकि उन दुखों का अनुभव उन्हें है जिसका दुख वो दूर करने का कोशश करे। इसका मतलब ये है कि बागवट्टी जी की परिभाषा में गरहस्ती होना माने सद गरहस्त होना ज्यादा बड़ी बात है वो सादू संतों के बारे में कहते हैं कि ये सिर्फ अपने दुखों के दूर करने के चक्कर में लगे हुए है भगवान से इनकी जो वारतालाप है या संबाद है वो अपने तक सीमित है समाज के लिए सिर्फ प्रार्थना करके बंद कर देते हैं आगे नहीं बढ़ते हैं इसलिए वो कहते हैं कि आप अपने दुख दूर करें दूसरों के दुख दूर करने के काम में सतत लगें भले प्रयास आपका सफल हो नहो सफलता की बात वो नहीं कहते हैं वो ये कहते हैं कि सफलता सफलता वो सब ईश्वर के हाथ में हैं आपके हाथ पे नहीं है, आप अगर प्रयास कर रहे हैं, तो पक्का मानिए कि आपकी मोक्ष में जाने की तैयारी है, यह है उनका सूत्र, यहां से उनकी एक दूसरी यात्रा शुरू होती है, और इस यात्रा में वो यह कहते हैं कि सबसे बड़ा दुख है देहिक दुख, शर जरूरी नहीं है, क्योंकि आप जिस वर्ग से आते हैं, आपको बहुत दुख तो मैं मानता हूं नहीं हैं, तो उस पर समय खराब करने से ज़्यादा फाइदा नहीं, आप से जबसे ज़्यादा में बात करूँगा, जिसकी जरूरत भी है आपको, वो देहिक दुख के बार ये जो पेट है, शरीर का मद्य भाग, वो ये कहते हैं कि शरीर का दुख दूर करने में सबसे बड़ी भूमिका इसकी है, अगर शरीर का पेट और बाकी अंगों के बारे में प्रतिशत के हिसाब से तुलना करें, तो 90 प्रतिशत दुख पेट से है, 10 प्रतिशत दुख है जो पेट के बाहर से है, पेट के बाहर से मने घुटनों से हो सकता है, एडियों से हो सकता है, जंगाओं से हो सकता है, या हिर्दैस्थान से हो सकता है, मस्तिश्क से हो सकता है, इसको आज की भाशा में अगर मैं कहूं, 90 प्रतिशत बीमारियां हमारे जीवन की पेट से जु आ गया, उन दस प्रतिशत में अरधांग वायू, परलेसिस का ही दूसरा नाम है, वो आ गया, एपलिपसी आ गई, वगरा वगरा, मस्तिश्क की धेरों बीमारियां, दस प्रतिशत में यह बाकी, इस बात को फिर ध्यान दीजिए, पहली बात जो मैंने आपको पहले दिन कही थी, कि जिन्दगी की बीमारियों में 85 प्रतिशत ऐसी हैं, जिनको आप खुद ठीक कर सकते, मात्र 15 प्रतिशत हैं, जिनमें विशशक की जरूरत है, अब बागवट जी की दूसरी महत्तों की बात हमेशा याद रखिए, कि जितनी बीमारियां हैं, उनमें 90 प्रतिशत बागवट जी कहते हैं, और आपको दुख से बचाने के लिए, तो वो कहते हैं कि सबसे ज्यादा ध्यान आपको आपके पेट का रखना है, तो पेट का ध्यान जिन्दगी भर आप रखें, उसके लिए उन्होंने सूत्रों की एक श्रंखला बनाई है, ये ये सूत्रों का पालन करें तो जीवन में पेट से होने वाला कोई दुख नहीं होगा माने 90 प्रतिशत बीमारियां नहीं होगी और ये 90 प्रतिशत बीमारियों की संख्या अगर गिनू तो 148 है माने आज से मैं जो सूत्र बताने जा रहा हूँ इनका पालन अगर आप करेंगे तो आप अपने जीवन में 148 बीमारियों से हमेशा बचेंगे और बागवट्टे जी का ये कहना है कि बीमारियों से बचना बहुत महत्तुका है बनिस्बत की बीमारियों का इलाज करना वह अंग्रेजी में अक्सर आपने सुना है prevention is better than cure तो आप अगर बीमारियों से बच रहे हैं तो वो कहते हैं कि ये सबसे महत्व का है तो आप उनको आज के सूत्रों को थोड़ा जादा ध्यान से सुने वैसे तो आप सभी सूत्र ध्यान से सुन रहे हैं लेकिन आज के जो सूत्र हैं वो जिन्दगी का functional हिस्सा है आप जानते हैं कि कोई भी सिद्धान्त होता है उसका एक hypothesis होता है और उसका एक functional part होता है तो आज से जो शुरू हो रहा है वो functional part है इस functional part में सबसे पहला सूत्र बागवट जी का बागवट जी के लिए उनके साथ हजार सूत्र सभी महत्तोके हैं सभी महत्तोके हैं उन साथ हजार में से मैंने कुछ चुन कर निकाले हैं जो मुझे लगता है दो हजार साथ के हिसाब से बहुत महत्तोके हैं हो सकता है साड़े तीन हजार साल पहले कोई सूत्र बहुत महत्तुके हो और अब 2007 में हमारी जीवन शैली के हिसाब से वो उतने महत्तुके ना हो क्योंकि बागवट जी ने जिस जीवन शैली में रहते हुए वो सूत्र लिखे है वो रिशी मुनियों की जीवन शैली है आपकी जीवनशैली और रिश्यमुनियों की जीवनशैली में थोड़ा अंतर है तो आपकी जीवनशैली के हिसाब से मैंने जो सूत्र निकाले और जिनकों मैं महत्तु का क्रम देता हूँ उसमें सबसे पहला सूत्र संस्कृत में वो कहते हैं कि पेट जिन्दगी मर आपका अच्छा रहे दुरुस्त रहे इसका मतलब यह है कि आप जो कुछ भी खा रहे हैं उसका ठीक से आप पाचन करते रहे वो कई बार यह लिखते हैं अपने सूत्रों में कि खाना महत्तु का नहीं है खाने को पचाना महत्तु का है आपने खाने को खाया यह इतना महत्तु नहीं है जिसको आपने खाया उसको पचाया यह ज़्यादा महत्तु का है क्योंकि भोजन पचेगा तो रस बनेगा उसी रस में से मास मज्जा रक्त मल, मूत्र, वीर, मेद ये सब बनेगा, अस्तियां बनेंगी और वही आपके शरीर के लिए आगे जीवन में काम आएंगे तो खाया वो महत्तुका उससे भी जादा महत्तुका खाया हुआ पचाया तो वो कहते हैं कि पेट हमेशा दुरुस्त रहे माने पाचन क्रिया आपकी हमेशा अच्छे से चलती रहे इसके लिए पहला सूत्र उन्होंने लिखा भोजनांते विशमवारी, ये पहला सूत्र मेरे हिसाब से, उनके हिसाब से ने, मेरे हिसाब से, पहला सूत्र भोजनांते विशमवारी इसका सीधा सा अर्थ है भोजन के अंत में पानी पीना विश पीने के बराबर है सूत्र ये है भोजन अंते भोजन अंते आप जानते हैं संस्कृत में मिला के कहने की परंपरा है भोजन अंते माने भोजन के अंत में बोजनान्ते विशमवारी विश समस्ते आप जहर जहर जैसा क्या है पानी भोजन के अंत में पानी जहर के जैसा है विश के जैसा है ये सूत्र है अब इसको थोड़ा व्याख्याइद करता हूँ ताकि समझ में आए बोजन के अंत में पानी विश के जैसा है ये बात वो कह रहे है इसको समझना चाहिए कि क्या कह रहे है सूत्र उतना ही है समझने के लिए मैं आपको बहुत उधारन दूँगा ताकि आप जल्दी पता कर पाए बागबटी जी ने एक सूत्र में ये कहा है कि हमारा जो शरीर है इसका जो मुख्यो स्थान पेट है इसमें एक स्थान होता है पेट के अंदर नाभी लेफ्ट साइड में नाभी से थोड़ा उपर जहां मेरा हाथ रखा हुआ है इस स्थान को कहते हैं जठर संस्कृत में कहते हैं जठर हिंदी में कहते हैं आमाशय जठर आमाशय अंग्रे जी में चाहें तो एपीगेस्टर कब तो यह जो जठर इस्थान है बागवट्टी जी कहते हैं कि इसमें अगनी प्रदीप्त होती है उसी को कहते हैं जठरागनी जठर अगनी जठरागनी तो वो कहते हैं कि जो आपका जठर इस्थान है इसमें अगनी प्रदीप्त होती है औ ये है महत्तु की बाद अब अगनी प्रदीप्त हुई आपने भोजन किया अगनी प्रदीप्त हुई और बागवट्टी जी इसके लिए एक सुन्दर शलोक लिखा है लंबा है लेकिन हिंदी में बताता हूं वो ये कहते हैं कि खाते ही अगनी प्रदीप्त होती है ऐसे ही जै जैसे ही टुकडे को चबाना शुरू किया लार बनना शुरू हुआ तुरंत अगनी प्रदीप्त हो जाती है पहले ही टुकडे में तो ये अगनी प्रदीप्त हुई अब आप जो भोजन कर रहे हैं ये इस अगनी के प्रभाव में पचेगा तो भोजन के पचने की क्रिया में पहले भोजन रस में बदले गा पहले पेस्ट बनेगा जैसे टूथ पेस्ट की condition होती है वैसा बनेगा लुगदी जैसा फिर उसमें से रस बनेगा फिर रसमें से सब कुछ बनेगा तो वो कहते हैं कि आपने जैसे भोजन किया अगनी प्रदीपस हो ही अब ये अगनी भोजन को पचा रही है और आपने भोजन पूरा करते ही पानी पी लिया गड़ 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 तो क्या हुआ अगनी शांत हो जाएगे आपके रसोई गैस में चूलहा जल रहा है गैस का और जलते हुए चूले पर पानी फेकिये तो बुझ जाएगा अगनी का पानी से मेल नहीं है दुश्मनी है तो आपके पेट में खाना खाते ही अगनी जल रही है अब आपने पीछे से गिलास दो गिलास पानी पी लिया कोई––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––– तो क्या होगा और भोजन सड़ेगा तो क्या होगा मैं सड़ने वाले हिस्सी की बात कर लेता हूँ वो कहते हैं कि भोजन अगर सड़ना शुरू हुआ तो सबसे पहले सबसे पहले गैस बनेगी वायू बनेगी वायू वायू और ये वायू आपकी जिंदगी हराम कर देगी और ये वायू की तीवरता जब बढ़ेगी तो गले में जलन होगी छाती में जलन होगी पेट में जलन होगी फिर और ज्यादा तीब्र अगर ये हो गई वायू तो ये शरीर में जाएगी घूमेगी क्योंकि वायू को पकड़ना मुश्किल है जहां इस्थान मिलता है वहीं जाती है तो ये वायू पूरे शरीर में घूमेगी तो सिर घूमेगा आपको चक्कर आएंगे सिर में दर्द होगा पीठ में भी दर्द हो सकता है हिर्दा इस्थान पर भैंकर दर्द हो सकता है कई बार तो इतना दर्द होता है कि आपको लगेगा कि हर्ट अटेक आ गया लेकिन वो वायू का दर्द है हर्ट अटेक नहीं और ये जो वायू बनी भोजन के सडने से इसी वायू में से बागवट जी ने सूची बनाई है कि एक सो तीन रोग पैदा होंगे एक सो तीन सबसे पहला रोग है उसमें एसीडिटी हाइपर एसीडिटी ज्यादा दिन अगर आपने ये चक्कर चलाया पानी पीने का तो अलसर, पैप्टिक अलसर और ज्यादा दिन चक्कर चलाया तो बवासीर, मोडवयाद, भगंदर ये सब रोगों की सूची है और अंत का एक रोग है, कैंसर, करक रोग, एक सो तीनवे नंबर पर उन्होंने लिखा एक करक रोग, मने एसिडिटी से शुरू होकर आप कैंसर तक की यात्रा कर सकते हैं तो वो ये कह रहे है, कि जिस काम से वायू पैदा हो, और वो वायू आपके सड़े हुए भोजन में से निकले और बाद में बागबटी जी कहते हैं, वो भी बता देता हूँ, वो दूरू का सूतर है, लेकिन यहीं पर ले आता हूँ उसको कि आपका जो भोजन सड़ेगा, इसको ध्यान से सुनिएगा, तभी भोजन में से, बागबटी जी के शब्द दूसरे हैं, मैं आज के शब्द इस्तेमाल कर रहा हूँ, तभी कॉलेस्ट्रॉल बनेगा सड़े हुए भोजन का ही बाई प्रोड़क्ट है कॉलेस्ट्रॉल अगर भोजन का पाचन हुआ तो कॉलेस्ट्रॉल शून में रहता है वो कॉलेस्ट्रॉल जो आपको हानी पहुंचाता है आप जानते हैं शरीर में दो तड़े का कॉलेस्ट्रॉल है एक गुड और एक बैड अच्छा कॉलेस्ट्रॉल मने HDL High Density Lipoprotein खराब कॉलेस्ट्रॉल मने LDL और उसका शोटा भाई VLDL Very Low Density Lipoprotein तो बागवटी जी कहते हैं कि यह जो खराब कॉलेस्ट्रॉल है वो रक्त में तभी आता है जब भोजन पेट में सड़ता है इसका माने जिनको कॉलेस्ट्रॉल बढ़ रहा है या बढ़ा हुआ है वो ध्यान दें उनको भोजन पच नहीं रहा उनका भोजन सड़ रहा है तो कॉलेस्ट्रॉल बढ़ेगा तो हर्टेटेक भी आएगा कॉलेस्ट्रोल बढ़ेगा तो घुटने भी जड़ हो जाएंगे सारी संधियां आपकी एकदम कड़क हो जाएंगी आपको चलना फिरना मुश्किल हो जाएगा दस कदम चलना मुश्किल हो जाएगा तो वो ये कहते हैं कि जब 103 बीमारियां एक छोटी गलती से आती हो तो वो गलती कभी करना नहीं माने भोजन के बाद कभी पानी पीना नहीं ये है सूत्र अब जैसे ये सूत्र पूरा हुआ तुरंत आपके मन में प्रशन आएंगे कि पानी कभ पीना पहला ही प्रशन तो बागवट जी कहते हैं कि पानी कब पीना वो खुदी उत्तर दे रहे हैं आगे के सूत्रों में क्योंकि शाहिद मालूम है कि मनुष्व की जिग्यासाएं हो नहीं वाली है तो पहले सूत्र में लिख दिया भोजन अंते विशमवारी कि भोजन के अंत में पानी मत पियो अगले ही सूत्रे में वो कहते हैं कि कम से कम डेड़ घंटे के बाद पानी पियो अब ये जो डेड़ घंटे का कैलकुलेशन है ये क्या है ये बागवट जी कहते हैं कि जो आपने खाया वो आपके जठर इस्थान में डेड़ घंटे तक अगनी के प्रभाव में रहता है और जानवरों के लिए भी उन्होंने बताया है वो कहते हैं कि जानवर जो कुछ खाते हैं उनके पेट में भी अगनी है जठर अगनी वहाँ चार घंटे तक अगनी का प्रभाव रहता है जानवरों के शरीर मनुष्य शरीर में एक से डेड़ घंटे का उन्होंने बताया और एक से डेड़ घंटे का वो बताया है तो अलग अलग छेत्र के हिसाब से जैसे आप दक्षुन भारत में हैं कोई उत्तर भारत में हैं कोई पूरवी भारत में हैं अब मान लीजे उत्तरांचल का कोई आदमी इसी सूत्र को पढ़ेगा तो उसको तो अगनी का असर दो से धाई घंटे रहेगा पहाड़ वाला लेकिन आपके लिए मैं बात कर रहा हूं तो एक से डिड़ घंटा तो वो कहते हैं कि एक से डिड़ घंटे पेट में अगनी का प्रभाव है जब तक अगनी का प्रभाव है पानी मत प्यो क्योंकि पानी पीते ही अगनी बुझेगी अगनी का काम है भोजन को पचाना पचेगा नहीं तो स sađँगा, sađँगा तो 103 रोग पएदा करेगा, तो सीधा सा दूसरा सूत्र है, कि भोजन के डिर्ड गंटे के बाद पानी पीना, ठीक है, अब तुरंट आपके मन में सवाल आएगा, भोजन के बीच में पीना के नहीं पीना, और भोजन के पहले पीना के नहीं पीना बागबटी जी ने इसका उत्तर अगले सूत्रों में दिया है वो ये कहते हैं कि भोजन के पहले पानी पीना तो कम से कम 40 मिनट और अधिक से अधिक एक गंटा आपको सीधा सा हिसाब बताता हूँ बजे खाना अगर खाना चाहते हैं तो 9 बजे से लेकर 9 बजकर 20 मिनट तक आप चाहें उतना पानी पी सकते हैं 9 बजे से लेकर 9 बजकर 20 मिनट तक और और बीच में पीना के नहीं तो इसके लिए बागवट जी कहते हैं ये बहुत साइन्टीफिक बात उनोंने कही है वो कहते हैं कि अगर आपके भोजन में दो अन हैं दो दो अन माने एक रोटी खा रहे हैं आप वो गेहूं हैं और दूसरा चावल खा रहे हैं तो चावल और गेहूं दो अन हैं और सामनी रूप से आप सभी के भोजन में शायद दो यह अन्न होते हैं, इसलिए मैं यह सूत्र कह रहा हूँ, यह एक अन्न वालों के लिए नहीं हैं, दो अन्न वालों, जो दो अन्न खाते हैं भोजन में, उनको एक अन्न की पूरती पूरी हुई, और दूसरे की शुरू हो पूरी हो गई अब आप चावल खाने की तैयारी कर रहें तो रोटी खाने के बाद चावल खाने से पहले आप जरूर पानी पीना लेकिन मात्रा कितनी तो वो कहते हैं दो या तीन घूट इतना ही उसके बाद जब दूसरा अन्ना आपने शुरू कर दिया फिर नहीं फिर तो पूरा आप भोजन ही करके उठिये अब आप भोजन कर लिया तो गला साफ करने के लिए थोड़ा एक दो घूट और पी लेना गला साफ करने के लिए पानी पीने के लिए नहीं है वो गला साफ करने के लिए अब आपके मन में तुरंत एक प्रशना आएगा कि भोजन के अंत में क्या पीना फिर? पानी तो नहीं पीना, दिड़ गंटे तक तो नहीं पीना तो कुछ पी सकते हैं तो बागवट्टी जी ने तीन चीज़ें बताईए उसके लिए पूरा सूत्र लिखा है कि भोजन के अंत में सबसे अच्छी चीज़ जो पीने के लिए है वो है चाच, वो है मठा, दही का तक्रम जो शब्द उन्होंने इस्तेमाल किया वो तक्रम तक्रम मने यही है लगबग, चाच, मठा के आसपास की चीज़, तक्रम वैसे तक्रम की उन्होंने परिभाशा दी है कि दही को खूब अच्छे से मतने के बाद उसका मखन जो निकल गया तो मखन निकाल कर जो बचा, वो तक्रम मखन रह गया तो वो लसी लसी पीने के लिए नहीं कह रहे है तक्रम की बात रहे तो आप भूजन के बाद जो सबसे अच्छी चीज़ पी सकते है वो है चाच, वो है मठा, मठा शब्द एकदम अच्छा है हिंदी का शब्द है शायद आप सब समझते हैं, गुजराती हैं तो चाच आप अच्छे से समझते हैं तो चाच पी हैं या मठा पी हैं ये सबसे अच्छी चीज दूसरी सबसे अच्छी चीज उन्होंने बताई है वो है दूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदू मौसम आम का नहीं है तो आम का रस अभी पियें तो नहीं चलेगा आज का मौसम गन्ने के रसका है तो गन्ने का रस ही पियें थोड़े दिन के बाद संत्रे के रसका मौसम आ जाएगा तो संत्रे के रसका बागवटी जी कहते हैं कि जो चीज प्रकरती ने जिस समय में नाश नहीं सर्वनाश करेगा वो ये कहते हैं कि भगवान ने और प्रकरती ने आपके शरीर के हिसाब से सारी चीजों को सेट किया है और वो कहते हैं कि भगवान ने इस प्रकरती को बनाया है तो बहुत ही सोच समझ कर बनाया एक एक micro calculation उसने किये तब आपको ये प्रकरती के साथ उसने रखा है तो प्रकरती में जब जो चीज बहुत मात्रा में हो उसी का रस जैसे अभी टमाटर का सीजन है तो आप भोजन के बाद टमाटर का रस पी सकते है भरपेट इस समय गन्ने के रस का सीजन है तो भोजन के बाद आप गन्ने का रस भरपेट पी सकते है जो भी अभी थोड़े दिन में अंगूर का सीजन आ जाएगा तो भोजन के बाद अंगूर का रस पी सकते है संत्रे का जब जब जो सीजन आए वो ध्यान रखना है अब इसमें आगे एक सूत्र है वो बहुत महत्व का है बागबटी जी कहते हैं मठा या छाच कब पीना, दूद कब पीना, रस कब पीना तो उसके लिए उन्होंने बहुत इस्पष्ट और बहुत जोर देकर ये कहा है कि मठा हमेशा दुपहर के भोजन के बाद ही पीना सामन ने लोगों के लिए असामन ने लोगों के लिए बाद में बताऊंगा जो सामन ने लोग हैं आपके मेरे जैसे मठा हमेशा दुपहर के भोजन के बाद ही पीना और दूद हमेशा रात के भोजन के बादी पीना दूद माने शाम को छे साथ बजे के भोजन के बादी पीना और जूस हमेशा सुबह के भोजन के बादी पीना सुबह का भोजन माने नाश्टा बागवट जी ने नाश्टा शब्द कहीं नहीं इस्तेमाल किया है सुबह का भोजन आप उसको नाश्टा कैसे है तो सुबह के भोजन के बाद जूस दुपहर के भोजन के बाद मठा और रात के भोजन के बाद दूद और वो ये कहते हैं आगे के सूत्र में कि इनका क्रम उल्टा सीधा मत करना कभी मन ने सुबह के भोजन के बाद दूद पी लिया रात के भोजन में जूस पी लिया या मठा पी लिया वो कहते हैं ये उल्टा क्रम आप मत करना क्यों नहीं करना तो आगे वो एक्स्प्लेनेशन देते हैं वो ये है बहुत महत्तुका कि हमारे शरीर को मठे का पाचन होने के लिए जो रस की जरूरत होती है रस मने एंजाइम जो एंजाइम या रस की जरूरत होती है वो दुपहर को ही होते हैं पेट में इसी तरह हमारे शरीर में दूद का पाचन होने के लिए जो रस की जरूरत पढ़ती है या एंजाइम की जरूरत पढ़ती है वो सूरियास्त के बाद ही होते हैं या सूरियास्त के समय ही उनकी उत्पत्ति शुरू होती है और जो रस और एंजाइम की जरूरत जूस पचाने के लिए है वो सुबह ही होते हैं इसलिए आप नियम बना लो, ब्रेक फास्ट में जूस, लंच में मठा, चाच और डिनर में दूद, बच्चों को भी यही नियम, बड़ों को भी यही नियम, अब आप कहेंगे हमारे बच्चे तो स्कूल जाते हैं, दूद पी कर जाते हैं, तो बदल दो, जूस पी कर भेजो या पिला कर बेजो, और आप कहेंगे जी पीएंगे नहीं, आप जैसी आदत डालेंगे बच्चे वैसे ही होने वाले हैं, क्योंकि बच्चे अपने से कुछ नहीं सीखते, वो आपका सिखाया हुआ है सारा कुछ, तो अब तक आपने बच्चों को दूद पीने की आदत डा सुबह के नाश्टे के बाद जूस पीना, दुपहर के बोजन के बाद मठा, रात के बोजन के बाद दूद, ये सूत्र है, अभी इसके आगे का सूत्र, बागवट्ट जी कहते हैं कि आप खाने के डिड़ घंटे के बाद पानी पीएं, क्योंकि जठर के अगनी के प्रभा उतार लिया, गिलास मूँ से लगाया, गट-गट-गट-गट उतार लिया, क्या ये तरीका, तो बागवट्ट जी कहते हैं, ये तरीका बिलकुल गलत है पानी पीने, वो कहते हैं कि पानी को चुस्किया ले लेकर पीएं, घूट भर-भर के पानी पीएं, सिप ले लेकर प पानी पीए अब ये क्यों ये समझ ले आप एक साथ पूरा पानी उतारें गले के नीचे और एक गूट पानी उतारें गले के नीचे दोनों में जमीन आस्मान का अंतर है क्या अंतर है मैं आपको एक महत्तो की बात समझाना चाहता हूं ये जीवन भर याद रहे तो बहुत अ अगनी होती है और इस अगनी को तीवर करने के लिए अम्ल होता है अम्ल एसिड आप जानते हैं पेट में अम्ल बनता है प्राकरतिक रूप से बनता है अब पेट में तो अम्ल बनता है और भगवान ने ऐसी व्यवस्था की है कि पेट में अम्ल दिया है और मुह में छार बनत तो मुह में बनती है लार ये है चार और पेट में बनता है अम्ल आप थोड़ा भी अगर विग्यान जानते हैं तो आप जानते हैं कि चार और अम्ल को मिलाओ तो हो जाता है निउट्रल अमल और छार आपस में मिलें तो न्यूट्रल होता है माने सामने चीज बनती है जिसको हम लोग कहते हैं लवण एक लवण होता है नमक वो अलग है केमिस्ट्री के लवण की बात कर रहा हूँ तो अमल और छार आपस में मिलते रहें तो neutral होते हैं अमल का मतलब है जिसका pH 7 से कम है और छार का मतलब है जिसका pH 7 के आगे है और neutral का मतलब जिसका pH 7 है यह जो पानी है ना पानी यह ना अमल है ना छार है यह neutral है तो बागबटी जी कहते हैं कि पेट आपका अक्सर पानी के जैसा रहे तो बढ़िया और जिनका पेट पानी के जैसा मने पेट की अमलता ना बढ़े और पेट का छारपन भी ना बढ़े पीच साथ के आसपास रहे तो बागवट्टी जी कहते हैं ऐसे व्यक्ति को सौ से ज्यादा वर्ष जीने की पूरी गारंटी है बिना एक भी दवा खाए और बिना चिकित्सक के पास जाए अब आपके पेट में अमल बन रहा है मूँ में लार बन रही है अगर पानी आप घूट घूट पीते हैं तो ये पानी के साथ लार मिलके अंदर जाती है और पानी एक साथ गड़ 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 पीते हैं तो कम लार पानी के साथ मिलकर जाएगी ये लार बन रही है अंदर जाने के लिए बाहर निकालने के लिए नहीं क्योंकि अंदर पेट के अम्लुको शांत रखना है इसके लिए छार है तो वो ये कहते हैं कि घूट घूट पिया पानी अगर सिप सिप करके आपने पानी पिया तो ज़्यादा लार अंदर जाएगी तो अमल को शान्त करने में मदद आएगी इसलिए आपका पेट न्यूट्रल रहेगा और आपकी जिन्दगी बिना किसी दवा और रोक के आराम से सो डिड़ सो साल हो जाएगी इसलिए पानी घूट घूट भरके पिये और एक साथ गड़ गड़ पानी पियेंगे तो लार पानी के साथ मिल नहीं पाएगी तो अंतिम रूप में जब वो पहुँचेगा पानी तो खाली पानी होगा और वो उतना न्यूट्रलाइज नहीं कर पाएगा पेट को उस तरह से सामान निवस्था में नहीं ला पाएगा हाला कि पानी भी अमल को कम करता है क्योंकि अमल में पानी मिलाओ तो अमल की ताकत कम होती जाती है तो पानी कम तो करेगा लेकिन लार के साथ जो पानी कम करेगा वो बिलकुल अधुथ होगा बागवटी जी आगे कहते हैं बहुत ही महतों की बात है ये सबाब के लिए वो ये कहते हैं कि जो व्यक्ति सिप सिप करके पानी पिए वो देखें जानवर कैसे पीते है चुडिया कैसे पानी पीते है चीडिया एक ड्रॉप उठाती है आप ध्यान देना चुड़िया एक ड्रॉप उठाएगी फिर उसको ऐसे ऐसे मूँ में चलाएगी फिर पिएगी फिर दूसरी ड्रॉप उठाएगी फिर ऐसे ऐसे चलाएगी फिर पिएगी ऐसी कुत्ता है पानी को चाट-चाट के पिएगा शेर पानी को चाट-चाट के पिएगा ज़्यादतर जानवर पानी को ऐसे ही पीते हैं वो जानवर हमसे ज़्यादा स्वस्थ हैं किसी को डाइबिटीज नहीं है कोई ओवरवेट नहीं है किसी को डाइबिटीज नहीं कोई चेले हैं ये सब जानवा है बिना बोले और बिना कहें तो आप भी हो जाए बागवट जी कहते हैं कि पानी थोड़ा लीजिए जैसे चुड़िया पीती है उसको मुह में चुड़िया ऐसे ऐसे करती है न गुमाती है तो आप भी पानी को थोड़ा गुमाईए फिर पी जाए थोड़ा पानी लेजिए मूँ में बरिया पीजिए फिर पानी बरिये फिर बरिये पिर पीजिए ताकि इदर उदर की सबलार पानी के साथ मिलकर अंदर जा अब वो ये कहते हैं कि जो ऐसे पानी पी लेगा कोई रोग आने की संभावना नहीं मैंने आपके सारे रोगों की एक दवा तो मैंने ये एक्सपरिमेंट शुरू किया ये मैंने पढ़ा था छे साल पहले बागवट जी को मैंने छे साल पहले पढ़ना शुरू किया तीन साल पढ़ने में लग गया और तीन साल समझने में लग गया तो छे साल पहले मैंने यो सूत्र पढ़ा था मैंने का यार कुछ लोग हैं जो बीमार हैं बहुत मैंने का तुम करके देख लो बागबट कह रहे गलत तो रिजल्ट आने वाला नहीं तो आपको सुनकर हैरानी होगी हमारे जो दोस्त हैं सही होगी हैं एक तो मेरा दोस्त है जिसको मैं कभी आपके सामने खड़ा कर सकता हूँ 140 किलो का था वो और एक सवा साल हो गया लगबग अभी डेड़ साल है अब 70 किलो का है बिना कोई दवा खाए बिना भोजन में कोई बदला होगी है सिर्फ पानी पीने का तरीका बदला फिर मैंने डॉक्टरों से बात की कि ये चक्कर क्या है तो उन्होंने का बात सीधी सी ये है कि जो लार है ना ये दुनिया की सबसे अच्छी औशदी है इसकी मेडिसनल प्रापरटी सबसे ज़्यादा है आपने जानवरों को देखा होगा उनको कभी भी कोई चोट लगे तो वो अपने लार से ही ठीक कर लेते हैं चाट-चाट के क्योंकि उसमें मेडिसन है तो मनुष्य की लार में भी है अब वो ये कहते हैं कि भारत के वो मनुष्य या इस्त्रिया और पुरुष बहुती दुरुभागेशाली हैं जो इस लार को अंदर ले नहीं जा पाते हैं जैसे तंबाकू खाने वाले लोग थूकते ही रहते हैं उसको थूकते ही रहते हैं गुठका खाने वाले लोग, मावा खाने वाले लोग तूकते ही रहते हैं then you do doctor लोग कहते हैं कि वो जिन्दकी की सबसे महत्व कुणद चीज को थूक रहें जिसको बनाने के लिए भगवान ने एक लाख गरन्तियं आपके मुह में दी हैं आप जानते हैं ये लार पैदा होने में एक लाख ग्रंतियों का काम होता है एक लाख ग्रंतियां है जो राद दिन आपके लिए लार बनाती है और आप गुटका खाखा के उसको थूकते रहते हैं तो सड़क तो खराब करते ही है अपने को उससे ज़्यादा खराब करते है तो मेरी हाथ जोड़कर विंती है कि आप मेंसे कोई लार थूकने वाला हो थूकने वाला आदमी ये तो बागवटन जी की डिक्षनरी में नहीं है वो कहते हैं कि एक ही कंडिशन में आप कुछ थूक सकते हैं जब कफ बहुत बढ़ा हुआ हो तबी बस उसके अलावा दूसरी कोई कंडिशन नहीं कि आप थूकें तो यहां तो बिना कफ बढ़े हुए तंबाकू खाखा के गुठका खाखा के थूक रहे तो ये थूकना नुकसान दायक है गुठका तो नुकसान दायक है तंबाकू तो और भी नुकसान दायक है उससे भी ज़्यादा थूकना तो मत थूकिये तो फिर आप कहेंगे जी पान खाएं तो पान खाने के लिए नियम बताया बहुत माइक्रो लेवल पे कैलकुलेशन है बागबट जी वो कहते हैं कि पान खाओ तो कत्था मत लगाओ बिना कत्थे का पान खाओ थूकने की गरजी नहीं क्योंकि जो भी खाओगे वो चूना है केलशियम है तो अंदर जाएगा और वो केलशियम क्या-क्या अदुबत काम करेगा वो कल बताने वाला हूं मैं तो वो कहते हैं कि पान भी खाना है तो थूकना नहीं है कत्था है तो थूकना पड़ेगा कत्थे बिना ही पान खाओ मने हमारे पुराने पूरवज और भुजर्ग जो तंबाकू का नहीं कत्थे का नहीं सिर्फ चूना लगाके जो पान खाते हैं वो बागवट के चेले सब के सब शिश्य उनके तो वो कहते हैं पान भी खाना तो थूकना नहीं है जो मुँ में लार के साथ पान है वो अंदर ही जायत क्योंकि पान और चूना दोनों ही मेडिसिन है एक वात नाशक है और दूसरा पित नाशक है और कफ का भी नाशक करता है पान तो पित और कफ दोनों का नाशक करता है और चूना वात का नाशक करता है तो वो कहते हैं कि पित और कफ का नाशक कर दिया पान ने चूने ने कर दिया वात का तो वात पित कफ तीनों ही संतुलित है तो पान खाके तो जिन्दगी भर निरोगी रह सकते ये है तो आपको पानी पीना है गुड़ गुड़ बरके ताकि ज़्यादा लार अंदर जाए और पानी को बच्चों की तरह से मुँ में गुमाई है जैसे बच्चे अक्सर करते ना वो बहुत अच्छी क्रिया है ठीक है? अब आगे चलता हूँ आगे का एक सूत्र है बागबट जुका की पानी कभी भी पीए तो ठंडा ना पीए पेट को दुरस्त रखने के लिए ही हैं ये सारे सूत्र आज जो मैं कह रहा हूँ पानी जब भी पीएं तो ठंडा ना पीएं कैसा पानी पीएं जी? तो वो कहते हैं कि आपके शरीर का तापमान देखें उसके अनुसार के तापमान का ही पानी पीएं माने शरीर के तापमान के बराबर का पानी पीएं माने गुन-गुना पानी पीए गुन-गुना शब्द है एक शब्द कोमबट कोमबट शब्द गुजराती है नहीं मराठी है शायद हाँ गुन-गुना पानी पीए नव सेका पानी कहते है राजिस्थान में नव सेका हलका गरम हलका गरम गुन-गुना पानी पीए कभी भी अगर आप पानी को लेके जाएंगे तो वो गुन-गुना ही होता है रूम टेंपरेचर के ऊपर रहता है बॉडी टेंपरेचर के बराबर रहता है तो ऐसा पानी पीएं गुन-गुना ही पानी पीएं क्यों? अभी मन में प्रशनाएगा क्यों हम तो जी ठंडा पानी पीते हैं फ्रिज का पानी पीते हैं बरफ डाला हुआ पानी पीते हैं तो बागवटी जी इसको बहुत अच्छे से समझाते हैं और आधुनिक विज्यान का इसमें मैं जोड कर आपको समझाता हूँ आप अगर ठंदा पानी पी रहे, कल पना करिये तो पानी क्या करेगा? पेट में जाएगा सीदा सीदा और पेट को ठंदा बنाएगा जिसका जैसा गुण है वो ही तो करेगा न बरफ का गुण है ठंदा करने का तो बरफ डालकर पानी में आप पी रहे हैं तो बरफ का गुणपू पानी में आ गया अब पानी आपके पेट को ठंडा करेगा अगर पानी ने पेट को ठंडा किया तो अगर पेट ठंडा हो गया पानी के असर में तो शरीर ठंडा हो जाएगा क्योंकि शरीर के सारे औरगन पेट से ही जुड़े हुए चाहे वो आपका हर्ट हो, चाहे किड्नी हो, चाहे लीवर हो और अगर शरीर ठंडा हो गया तो जैराम जी किए जाइए यमराज के पास यहाँ फिर आपके लिए कुछ नहीं है तो पानी अगर पेट में गया और उसने पेट को ठंडा कर दिया तो आप ठंडे हुए, आप ठंडे हुए तो मर जाएंगे, मृत्तिव आएगी तो कभी भी ठंडा पानी ना पिये एक, विशलेशन दूसरा विशलेशन, कि अगर पानी आपने ठंडा पिया और आपका पेट जीवित है, जीवित होने से मतलब फंक्शनल है, काम अच्छे से कर रहा है तो तुरंथ पेट उस पानी को गरम करने पर लगेगा आपका जो जटर इस्थान है ना, वो तुरंथ उस पानी को गरम करने पर लगेगा तो पानी को गरम करने के लिए उसको अत्रिक तूर्जा की जरूरत पड़ेगी और अत्रिक तूर्जा उसको रक्त में से आएगी तो शरीर के सब हिस्सों का रक्त पेट की तरफ जाएगा थोड़ी देर के लिए शरीर के सारे हिस्सों का रक्त जो पेट की तरफ गया है उसने बाकी हिस्सों में रक्त की कमी कर दी मान लीजे हिर्दय का रक्त पेट में चला गया ब्रेन का रक्त पेट में आ गया क्योंकि ब्रेन का सबसे पहले आता है क्योंकि ग्रेविटी का फोर्स है ना काम करता है तो ब्रेन का सबसे पहले आता है हिर्दे का उसके बाद आता है दूसरे अंगों का रक्त सब पेट की तरफ गया तो बाकी अंगों को रक्त की कमी आई और ये कमी हर समय ऐसे ही आती रहे आप ऐसे ही ठंडा पानी पीते रहे ऐसे ही कमी आती रहे पीते रहे कमी आती रहे तो एक दिन वो अंग काम करना बंद कर देंगे क्योंकि उनको रक्त की सप्लाई कम होई है और वो अंगों ने काम करना बंद किया तो ब्रेन हैमरेज हो गया वो अंगों ने काम करना बंद किया तो परेलिसिस हो गया वो अंगों ने काम करना बन किया तो हर्ट अटेक हो गया तो ये सारी बीमारियों को क्यों बुलाते हैं ठंडा पानी पी के माने ठंडा पानी ना पिया बागवट्टी जी का मैंने मेरे जीवन में भी देखा दुनिया में कुछ ऐसे लोग हैं जो एकदम चिल्ड वाटर पीते हैं अमेरिका में यूरोप में ज़्यादा लोग चिल्ड वाटर पीते हैं पानी को फ्रिज में रखते हैं और वो रखा रहता है चार पांच दिन खूब ठंडा हो जाता है फिर उपर से बरफ डालते हैं फिर पीते हैं इतना ठंडा पाने की परिणाम क्या देखा है मैंने मैंने उन लोगों को देखा जो चिल्ड वाटर पीते हैं वो सबेरे सबेरे अगर संडास घर में गए टॉइलेट में तो एक एक घंटे बाहर नहीं निकलते कभी कभी तो दो दो घंटे नहीं निकलते बैठे ही रहते अंदर उनको पूछो भाई क्या कर रहे थे दो घंटे टॉयलेट रूम में कहते हैं जी न्यूस पेपर पढ़ रहे थे मैगजीन पढ़ रहे थे क्यों पढ़ रहे थे टॉयलेट रूम तो न्यूस पेपर के लिए बनाया नहीं है तो कहते हैं टॉयलेट आती ही नहीं मने स्टूल पास होता ही नहीं, संडा सोती नहीं, उतरती नहीं, तो क्या करें? और वो बिचारे वहाँ बैठे बैठे कई बार इतने परेशान हो जाते हैं कि आह, तरह तरह की आवाजा निकालते हैं, फिर भी नहीं आती, फिर वो गाना गाते हैं, मेरे सपनों की रानी कभी आएगी, वो आती नहीं है, और कभी-कभी जब बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं न, तो एक गाना गाते हैं, एक बार आजा, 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 भू तब भी नहीं आती, ये है समस्या, माने मैं कहना ये चाहता हूँ, कि जो लोग बहुत ठंडा पानी पिएंगे, उनको एक बीमारी है, वो है कॉंस्टिपेशन, कबजियत, कोष्ट बद्धता, बद्ध कोष्ट होना, कॉंस्टिपेशन का मतलब आपकी जो इंटेस्टाइन है न, लार्ज इंटेस्टाइन, वो एकदम ऐसी संकुचित हो गई ऐसे रहना चाहिए उसको, वो हो गई संकुचित, यह ठंडे पानी का असर है, तो अगर आपकी लार्ज इंटेस्टाइन ऐसी हो गई, तो आपकी जिंदगी भी ऐसी हो जाएगी, इसलिए कभी भी ठंडा पानी ना पियें, अब परसों एक बात मैंने कही थी, कि फ्रिज का रखा कुछ ना खाएं, तो यह पानी भी उसी का हिस्सा है, फ्रिज का रखा हुआ पानी ना पियें, बरफ डाला हुआ पानी ना पियें, आइसक्रीम कभी भी ना खाएं, क्योंकि वो भी ठंडी है, और मैं आपको एक विनमरता पूर्वक कह देता हूँ, वो बात वैसे आ शादियों में, बरातों में जाता हूँ, तो वहाँ मैंने देखा है कि भोजन गरमा गरम कराएंगे, अंत मैं आइसक्रीम जरूर खिलाएंगे, सर्वनाश, बुला बुला के हमारा सत्या नाश करते हैं, इन्विटेशन देकर बुलाएंगे, आओ हमारे यां महमान बन कर त पीचे से ठंडी आइसक्रीम खाओ, ना मरो तो जल्दी मर जाओ, ऐसा आजकल आतित्य इस देश में चल रहा है, पहले कहते थे अतिती देवो भव, अभी अतिती दुश्मन भव, तो ये जो ठंडे होने की बात है, यहीं पर मैंने आपको जोड़ दी है, वैसे ये कल भी आ आने वाली है, परसों सोरी, तो आपके जीवन में ये नियम बहुत ध्यान से पालन करें, सूत्र पालन करें, कि पानी हमेशा घूट घूट पीए, ठंडा पानी कभी न पीए, भोजन के डेड़ गंटे के बाद पानी पीए, अभी चौथा सूत्र, आज का आखरी सूत्र, बागवट्टी जी कहते हैं कि सुबह का जीवन आपका जब शुरू होता है, दिन का जीवन आपका शुरू होता है, माने आप जब सो कर उठते हैं, तब ही से आपका दिन शुरू होता है, तो दिन की शुरूआत में सबसे पहले पानी पीए, दिन की शुरूआत में सबसे उठते ही पानी पीए ये है मतलब कहने का दिन की शुरुआत में सबसे पहले पानी पीए मने सुबह उठते ही पानी पीए आयुरवेद के बिविन चिकितसकों ने और वैद्दियों ने इसको का उशा पान करें उशा पान मने सुबह उठते ही पानी पीना सबसे पहले पानी पीना, दांत धोए बिना पानी पीना, मूँ धोए बिना पानी पीना, कुला किये बिना पानी पीना अगर आप सुबह उठते ही बिना मूँ धोए पानी नहीं पी सकते तो रात को कुला करके सोईए, दात साफ करके सोईए, दंतवंजन करके सोईए, दातुन करके सोईए, उठते ही पानी पीचे क्यों? कारण पूछिए, कारण उसका ये है कि रात बर जब आप सो रहे थे तो शरीर की सारी क्रियाएं तो शितिल हो जाती है लेकिन ये लार बनने की क्रिया जादा शितिल नहीं होती है चालू रहती है तो रादवर आपने लार बनाई है मूँ में जगे जगे जमा है वो अंदर जाना बहुत जरूरी है क्योंकि वो बेश कीमती है बागवटी जी कहते हैं कि ब्रह्म महूर्थ की जो लार होती है वो बाकी 24 गंटों में सबसे ज़्यादा कीमती है तो सुबह सुबह जो लार बन रही है ये अंदर जानी ही चाहिए इसलिए बिना कुला की ये पानी पीने का नियम है इसी को उशापान कहा जाता है तो सुबह उठते ही पानी पीएं कितना पीएं जी तो उन्होंने एक से सवा लीटर का कैलकुलेशन दिया वयस्कों के लिए वयस्कों बाने 18 से 60 साल एक से सवा लीटर और 18 से नीचे वाले जो लोग है उनके लिए पॉन लीटर माने साड़े साथ सो ग्राम और साथ के उपर वालों के लिए भी साड़े साथ सो ग्राम साथ सो पचास ग्राम साथ सो पचास ग्राम माने कम से कम दो गिलास बुजर्गों के लिए दो गिलास बच्चों के लिए और तीन गिलास आपके उम्र के लोगों के लिए कम से कम इतना पानी पी है पीने का तरीका मैंने बता दिया वो घूट घूट सिफ सिफ करके ही पीना है मुँ में घुमा घुमा के पानी पीना है बागवट्टी जी ने ये जो कहा न सुबह की लार बहुत कीमती होती है मैंने इस पर थोड़े कुछ एक्सपरिमेंट किये पिछले एक आत साल बहुत सारे कुछ पेशेंट ऐसे हैं जिनको डाइबिटीज है और डाइबिटीज की कंडिशन में आप जानते हैं कि कोई घाओ हो जाए घाओ तो जल्दी भरता नहीं तो मेरे पास ऐसे कुछ आठ दस पेशेंट है जिनको ऐसी ही कंडिशन है डाइबिटीज होने के कारण शरीर में फुनसी हो गई फोड़ा हो गया घाओ बढ़ गया वो भरता नहीं मैंने उनको दवाएं बंद किया फिर मैंने का बईया बागबटीजी ने का कि सुबह की लार बहुत कीमती है तुम ऐसा करो सुबह उठते ही जो लार है ना उसको लगाओ तुमारे घाओ पे और आप देखेंगे चमतकार पंद्रे से बीस दिन में घाओ भरना शुरू तीन महिने में बिलकुल बराबर एक तो मेरे पास गैंगरीन का पेशेंट है गैंगरीन हुआ डॉक्टर कहता तब पैर काटना ही पड़ेगा इसका कुछ होता नहीं अभी और कोई उसने बिचारे ने साल बर लार लगा लगा के यह अपना ठीक कर लिया तब मेरे समझ में आया कि जानवर हमसे ज़्यादा होशे आ रहे चोट लगते ही वो चाटना शुरू कर देते फिर मैंने एक और एक्सपरिमेंट किया मेरे पास कुछ छोटे बच्चे हैं जिनको चश्मे हैं आँखों पर अब उनके माबाप बहुत परेशान है कि यह चश्मा कैसे उत्रे मोटे मोटे चश्मे हैं छोटे बच्चों तो मैंने उनको भी सिखा दिया देखो सवेरे सवेरे सोकर उठो और मूँ का थूक आँख में लगाओ काजल की तरह से तो बच्चों ने चालू कर दिया बच्चे बहुत बोले होते हैं सीधे होते कोई भी बात अगर समझ में आए तो करते अब आपको हैरानी होगी कि चश्मे उतर गए सिर्फ यह लार लगाने आप भी करके देख लीजे जिनको भी चश्मे बस अंतर इतना है कि बच्चों को जल्दी उतरे आपको थोड़ा देर में उतरेंगे लेकिन उतर जाएंगे उम्र जादा बढ़ेगी तो थोड़ा दिन करना पड़ेगा कम उम्र में बहुत जल्दी उतर जाएंगे आखों की रोशनी बढ़ानी है तो मू की लार सुबह सुबह की आखों में लगाईए काजल की तरह से और एक बताता हूँ एक बीमारी आती है जिसको हम कहते है कंज़क्टिवाइटिस आखों की बीमारी है अक्सर उसमें आँखें लाल हो जाती है आँखों में बहुत जलन होती है जैसे खून उतराया हो आँखों में वो कंडिशन हो जाती है कोई भी आयुरवेद की दवा आप खाएंगे तीन से चार दिन में ही बीमारी ठीक होती है लेकिन अपकी बार अगर ये बीमारी आये तो आप ये करना सुबह सुबह उठते ही मूँ की लार लगाना 24 गंटे के बाद आपको पता ही नहीं चलेगा बीमारी कहां गई 24 गंटे में ठीक होते है conjunctivitis अगर बच्चों में बच्पन से आँखों के ऐसे कोई रोग है जैसे मेरे पास एक छोटा बच्चा है आठ साल का है उसका मैं ट्रीट्मेंट कर रहा हूँ उसकी आँखे टेड़ी है वो देखता कहीं है और दिखता कहीं है उसको ऐसा है अब उसके माता पिता गरीब है और वो आपरेशन का खर्चा नहीं उठा सकते उस बच्चे पर मैं यही एक्सपरिमेंट कर रहा हूँ लगबग मुझे चार साड़े चार महीना हो गया है और उसका टेड़ापन जिसको हम लोग हिंदी में केते हैं बहेंगापन उसका बहेंगापन लगातार कम हो रहा है और आखों की पुतलियां बिल्कुल बीच में सेट हो रहे तम मुझे थोड़ी जिग्यासा हुई और मैंने एक बहुत बड़े वैग्यानिक को पूछा दिल्ली में कि ये लार में क्या है एक्च्वली इसका एक्टिव इंग्रेडियंट क्या है तो उन्होंने का भहिया जितने एक्टिव इंग्रेडियंट मिट्टी में है वो सब लार में है तो मैंने आपको बड़ा है मिट्टी में 18 एक्टिव इंग्रेडियंट्स हैं लार में वो सब के सब है इसलिए लार शरीर के लिए बहुत ही कीमती है बेश कीमती है इसको कभी नश्ट नहीं करना इसकी मदद से आप बहुत सारे रोग ठीक करते और दो चार बाते बता दू क्या क्या रोग और ठीक कर सकते आपके शरीर में कोई दाग हो गया धबा हो गया जैसे जल गए जलने का दाग होता है न उस पर नियमित रूप से सबेरे की लार की थोड़ी थोड़ी मालिश करते रही है 6-8 महिने में धगा धबा बिलकुल साफ हो जाए जले हुए का धबा शरीर में और कोई ऐसा अंग में सफेद दाग दिख रहा है या काला दाग हो गया या फलाना हो गया या ढिमाका हो गया एक्जीमा हो गया मालो खराब बीमारी की बात करूँ एक्जीमा हो गया एक्जीमा पे रोज सुबह की लार लगाईए मालिश करते रही है 6-8 महीने के बाद देखिएगा साफ और एक्जीमा से भी ज्यादा खराब बीमारी है सोराइसिस वो भी ठीक होती है इसी लार से बस इतना है कि साल भर करना पड़े मुफट का इलाज है फोकट का इलाज है बागवट्टजी ने जितने भी इलाज बताये हैं सब फोकट के और मुफट के बाहर जाने की जरूरत ही नहीं है तो आप Skin Disease में इसका Experiment करिए आखों की बीमारियों में इसका Experiment करिए घाओ हो जाएं कहीं शरीर में उस पर एक्सपरिमेंट करिए फोड़े फिंसियों पर इसका एक्सपरिमेंट करिए मैंने ये चारों एक्सपरिमेंट कियें बहुत अच्छे रिजल्ट है आप भी करिए रिजल्ट आपको भी मिलेंगे बस इतना ही है कि आप दूसरों को भी बताते जाएए तो आपने अपना दुख तो कम कर लिया आप दूसरों का भी कम कराईए ना तब ही मोक्ष जाएंगे तो मैंने आज आपको चार सूतर बताये उनको फिर से रिपीट करता हूँ सूत्र बताना ये चार रिपीट करके खतम फिर प्रश्न पहला सूत्र मैंने बताया था भोजन अंते विशमवारी भोजन के अंत में पानी ना पिये लगबग देड़ घंटे के बाद पानी पिये दूसरा सूत्र मैंने बताया था पानी हमेशा गूट-गूट भरके पियें, सिप-सिप करके पानी पियें तीसरा सूत्र बताया था कि ठंडा पानी कभी न पियें, हमेशा गुन-गुना पानी पियें और चौथा सूत्र बताया था कि आप सबेरे उठते ही सबसे पहले पानी पियें ये चारो सूत्र बागवर्ट जी ने कहा है पेट को दुरुस्त रखने के लिए सबसे आवश्यक है मने जिन्दगी वर आपका पेट और आपकी जठर अगनी काम करती रहे इसके लिए सबसे आवश्यक है ठीक है अब आपके प्रश्णों के लिए आदा गंटे का समय जी भाई आपने कहा कि उशा पान करना चाहिए उशा पान भी गुनगुना पानी होना चाहिए और देखिए उशा पान पान जो कहा आपने खाने के लिए तो पान के साथ क्या क्या लेना चाहिए मैं दूसरे प्रशन का पहले उत्तर देदू पान के साथ क्या-क्या लेना चाहिए बागवट जी ने पान खाने के लिए बताया है कि एक तो पान जो खाएं है वो ऐसा पान हो जिसका स्वाद कसेला हो कसेला कसेला स्वाद मनें देशी पान सीधी सी बात है बिलायती पान मत खाईए देशी पान खाईए तो स्वाध जितना कसेला होगा पान उतना अच्छा होगा और बागवट्ट जी ने एक बहुत गहरी बात कही है जिसको मैं दो-तीन दिन बाद वैसे explain करने वाला हूँ कि जो चीज का रंग जितना जादा गहरा हो जो प्रकरती की पैदा की गई वस्तू का रंग जितना जादा गहरा हो वो उतनी ही बड़ी आउशदी है जैसे देशी पान जादा गहरा हरे रंग का होता है और विलायती पान हलके हरे रंग का होता है तो बागवटी जी कहते हैं हलके रंग की चीज़ें मत खाईए गहरे रंग की चीज़ें खाईए तो गहरे रंग वाला पान खाईए गहरे रंग की जो भी चीज़ें बरपेट ख इनकी qualities आज की विग्यान ने भी प्रूफ किया है, आज का विग्यान ये कहता है कि जो भी रंग है, किसी भी वस्तू में, वो भगवान का दिया हुआ, कोई न कोई ऐसा रस और एंजाइम है, जो आपको गंभीर बीमारियों से बचाता है, तो वो कहते हैं, गहरे रंग का पा एक ग्राम आप समझते हैं, इतना होता है, चने का दाना होता है न, आधा तोड़ो और उसका आधा कर लो, इतना एक ग्राम होता है, चने का दाना आधा तोड़ो तो दो हिससे हुए, ये दो हिससे के चार कर दो, और वो एक हिससा जो है वो एक ग्राम, तो उतना आप चून अजवाइन डालें अजवाइन दो चार दाने जादा नहीं और वो कहते हैं लवंग डालें लवंग मने लॉंग और कहते हैं बड़ी इलाइची और वो कहते हैं कि गुलाब के फूल का रस मतलब गुलकंद जिसको आप कहते हैं ये चीजें उन्होंने बोली है पानमे नियमित तो मैंने सुपारी और कथा चोड़कर ही पान खाएं। ठीक है? तो पान में क्या खाएं। दूसरा इन्हों ने जो आपने पूछा कि सुबह का जो ऊशा पान का पानी है वो भी गुंगुना होना चाहिए। बागवट्टी जी कहते हैं जरूर गुंगुना होना चाहिए। वो एक ही condition में कहते हैं, कि अगर आप तावे के बरतन का रखा हुआ पानी सुबह पी रहे हैं, तो उसको गुनगुना करने की जरूरत नहीं है, बाकी सभी पानी को गुनगुना करके ही पीना चाहिए, क्यों? ये जो तावे के बरतन में रखा हुआ पानी है, उसमें वही quality है, जो गुनगुने पानी में है, इसलिए तामर पातर के पानी को सुबह गरम करने की जरूरत नहीं, रात में आपने भर के रखा, सुबह उठकर पी लिया, बाकी कोई भी पानी, इस्टील के बरतन वाला है तो गुनगुना करिए, आप मिट्टी के घड़े का पानी है तो गुनगुना करिए, और आपके पास क्या होता है पानी भरने के लिए, और तीसरा कोई, अलुमीनियम में तो पानी कभी मत रखिए, प्लास्टिक में पानी कभी मत रखिए, स्टील वैसल्स में हैं तो गुनगुना करके ही पीजिए स्टील वैसल मने स्टेनलेस स्टील के वैसल में पानी है तो गुनगुना ही पीजिए मिट्टी के बरतन का पानी है तो गुनगुना ही पीजिए तामर पात्र एक उन्हों ने कहा कि जिसके पानी को गरम करने की जरूरत नहीं सीधे पी सकते हैं आप बोलेंगे जी क्या रोज दिन भर तामर पात्र का पानी पी सकते हैं तो जरूर पी सकते हैं तीन महीने इसके आगे नहीं ये आप जरात सोचिए ध्यान से वो ये कहते हैं तीन महिने आप पी सकते हैं लगातार तामर पात्र का पानी फिर बीच में पंद्रबीस दिन का ब्रेक दे दीजें फिर तीन महिने पी सकते हैं ये ब्रेक दे दे कर पी सकते हैं लगातार पिएंगे तो तावे की अधिकता से होने वाली जो बीमारियां है वो ह सुबह तो लगातार पी सकते हैं, सुबह की तो कोई बात नहीं, ये पूरे दिन की बात हो रही है, कोई लोग ऐसे हैं कि पूरे दिन ही तावे के बरतन का पानी पीते हैं, तो बागवट्टी जी ये कहते हैं, कि तीन महीने लगातार पी जी ये पूरे दिन, फिर उसके बाद आप 15-20 दिन ब्रेक दे दीजे, 15-20 दिन को दूसरा पानी पिल, फिर आप बापस 3 महीने कर सकते हैं, फिर ब्रेक दे दीजे, फिर तो 24 घंटे वाले जो लोग है, तामर पात्र का पानी पीने वाले, उनके लिए ये नियम है, सुबह का तो तामर पात्र का ही सबसे अच्छा ह आज जो रस और मठा पिने के लिए बताये थे आप, तो जै ये आमर पात्र को साल पीने के लिए बहुत अच्छा सवाल है, बहुत बहुत अच्छा सवाल, देखिए इस सवाल को मैं और थोड़ा विक्सित करूँ, मैं इंतिजार करना था, कोई पूछे तो मैं बताओ, ये दूद पी रहे हैं, उसमें भी पानी है, अब बागवट्टी जी एक तरफ तो कह रहे हैं कि खाने के बाद पानी मत पियो, और दूसरी तरफ कह रहे हैं, मठा जरूर पियो, दूद जरूर पियो, और फलकारस पियो, तो उसमें तो पानी ही है, तो क्या वो पानी जठर लेगनी को शांत नहीं करेगा इसका बहुत ही सुन्दर एक्स्प्लेनेशन बागवट्ट जी करते हैं वो ये कहते हैं कि पानी का जो गुण है वो अपना कुछ नहीं ये बार ध्यान से समझे पानी का जो गुण है वो अपना कुछ नहीं है पानी को जिस पात्र में रखा है या जिसमें मिलाया है, उसी का गुण वो धारन करता है। आपने एक पुराना गाना सुना है, पानी रे पानी तेरा रंग कैसा। फिर आगे हैं, जिसमें मिला दो उस जैसा। तो पानी का रंग, गुण और धर्म, तीनों ही वही होते हैं, वो जहां मिल गया। तो आपने पानी को मिलाया दही में तो अब वो पानी का गुण नहीं है अब वो दही का गुण धारन करेगा पानी को आपने मिलाया जूस में माने फल में तो फल के जो गुण है वो पानी में आ जाएंगे और पानी है दूद में तो दूद के सारे गुण वो धारन कर लेगा तो पानी अगर सीधा पी रहे हैं इंडिपेंडेंडेंट तब उसके अपने गुण धर्म होते हैं लेकिन मिलाया हुआ पानी जब भी किसी वस्तु के साथ आप पिएंगे तो उस वस्तु का गुण पानी में आएगा इसलिए मठा पीने को खुली छूट है पेट भर के पीजिए दूद पीने को खुली छूट है पेट भर के पीजिए जूस पीने को भी खुली छूट है सादा पानी मत पीजिए अब दही का गुण क्या है? अटगनी को प्रदीप्त करने का गुण है दही में क्योंकि जो वस्तू में भी चिकनाई आगई चिकनाई समस्ते हैं आप फैट दही में भरपूर चिकनाई है दूद से ज़्यादा चिकनाई दही में है दही से ज़्यादा चिकनाई मक्षन में है और सबसे ज़्यादा चिकनाई घी में तो बागवटी जी कहते हैं कि जिस वस्तू में भी चिकनाई है वो अगनी को और भढ़काएगी आप जो है ना घी डालते हैं यग्य में तो अगनी भढ़कती है कि नहीं ऐसे ही पेट में घी खाएंगे दही खाएंगे दूद पिएंगे तो अगनी और प्रदीप्त होती है माने खाने को और जल्दी से पचाएगी खाली पानी अगनी को शांत करता है लेकिन पानी किसी में मिलाया हुआ अगनी को प्रदीप्त करेगा क्योंकि उसके गुण वस्तू के हिसाब से हो जाते है जी राजीव भाई आइस क्रीम खाने के बाद हम लोग कॉफी या चाई पिके और उसका ये सवा सत्या नाश रीजन बताऊंगा परसों क्योंकि ये परसों आने वाला है देखिए मैं बताता हूं आपको अभी बता दू कोशिश करूंगा शौर्ट मैं बताऊं क्योंकि और प्रशन के लिए उत्तर के लिए समय रहे हैं कभी भी कोई गरम चीज आप जैसे ही खाते हैं कोई भी गरम तो पेट फिर वही काम पे लग जाता है क्या काम है पेट का पहले ज़्यादा गरम वस्तू को पेट के तापमान पर लाता है पेट आपका पेट का तापमान वही है जो मू का है और बगल का तापमान मू का तापमान में थोड़ा अंतर रहता है लगबग एक से डेल रही त तो पेट का तापमान लगभग 49 से 40 डिगरी के आसपास है, अब आपने 40 डिगरी से ऊपर की कोई वस्तु खाई, जैसे चाय पी, तो वो 40 से ऊपर की है, कौफी 40 से ऊपर की है, तो तापमान अंदर जो है ना 55 डिगरी, 60 डिगरी अगर चाय का है, तो पेट उसको पहले 40 होता है, पानी को ठंडे से गरम करेगा, फिर गरम से ठंडे, तो ये काम में जब तक पेट लगा हुआ है, तब तक आपने कोई ठंडी चीज खाली, जैसे उन्होंने का आइसक्रीम खाले, कौफी के बाद आइसक्रीम खाले, अब कन्फ्यूजन वहाँ ये होता है कि क्या कर है, वो पहले गरम कौफी को ठंडा करे, या ये जो गरम संडी आइसक्रीम आई इसको गरम करे, तो फिर तो बहुत ही कन्फ्यूजन होता है, ऐसा कन्फ्यूजन जैसे आप गाड़ी चला रहे हैं, गाड़ी, इसको मैं समझाने के लिए कह रहा हूँ, गाड़ी चला रहे है और हर एक ही मिनट में आपको दो-तीन गेर चेंज करने पड़े, एक ही मिनट में, टॉप गेर से फस्ट में आना पड़े, फस्ट से आपको टॉप गेर में जाना पड़े, तो कैसे चलेगी गाड़ी, जटका देगी, तकलीफ देगी, ऐसे ही पेट में है, कि पेट का एक ग गरम कॉफी को ठंडा करने में लगा हुआ है तब तक आपने आइसक्रीम खाके अब पेट को गियर चेंज करना पड़ेगा तुरंत तो इसमें हो जाएगी समस्या इसलिए कॉफी चाय के बाद ठंडी आइसक्रीम कभी भी ना खाएं और ठंडी आइसक्रीम के बाद चाय हाँ बहुत अच्छा सवाल है ये मैं कल बात करूँ क्योंकि कल वो सूत्रा आने ही वाला है जी देखिए इनोंने एक बहुत अच्छा सवाल पूछा है दूद को बागवट्टी जी ने बोला है शाम को ही पीना है अब इनका प्रश्नी है कि हम सुबह चाय पीते हैं कॉफी पीते हैं तो दूद उसमें होता ही है तो क्या करें बागवट्टी जी के किसी भी शब्द कोश में चाय भी नहीं है कॉफी भी नहीं है क्योंकि बागवट्टी जी साड़े तीन हजार साल पुरानी है जादा से जादा चार साल पुरानी है तो चाय कॉफी के बारे में उनक का पूरा शास्त्र मौन है बने कहीं एक भी सूत्र ऐसा नहीं है जहां चाय और कौफी का जिक्राता है हाँ काढ़े का जिक्रुनों ने किया है काढ़े का जिक्रुनों ने किया है वो यह कहते हैं कि जो काढ़ा आपके वात को कम करें आपके पित्त को कम करें और कफ को कम करें ऐसा कोई भी काढ़ा दूद के साथ मिला कर सुबह पिया जा सकता है कोई भी काढ़ा जैसे आज आप काढ़ा पीने जा रहे हैं वो अरजुन की छाल का काढ़ा है अरजुन की छाल का काढ़ा आप जानते हैं वात को सबसे तेजी से कम करने वाला है शरीर की जो एसिडिटी होती है रक्त की एसिडिटी एक होती है पेट की एसिडिटी उससे भी ज्यादा खराब है रक्त की एसिडिटी खून की अमलता ही है जो हर्ट अटेक लाती है तो रक्त की एसिडिटी को कम करने की दुनिया में सबसे बड़ी ताकत अगर किसी चीज में बागवट जी ने बताई है तो वो अरजुन की चाल है तो आज आप काड़ा पिएंगे अरजुन की चाल का और दुर्भागे से या सौभागे से ये कुछ ऐसा समय है दिसंबर जन्वरी और नवंबर ये बात का ही समय है शरीर में वायू का प्रकोप ठंड के दिनों में जादा होता है उस समय अगर आप अरजुन की चाल का काड़ा दूद में बना कर पिएं तो आपके लिए आउशदी है जी? नहीं नहीं गरम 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 क्योंकि वो आउशदी है भोजन नहीं है भोजन और आउशदी में अंतर बताया भोजन वो है जो 24 गंटे में आप नियमित रूप से आपके पेटकी आवशक्ता के अनुसार खाएं और सालों साल खाते जाएं आउशदी वो है जो थोड़े समय के लिए तातकालिक प्रभाव के लिए आप पिएं तो ये काड़ा आउशदी है सुबह के अगर समय नवंबर दिसंबर जनवरी ये तीन महीने हैं जो बात के महीने माने जाते हैं फिर गर्मियों के महीने पित्त के महीने आ जाते हैं फिर बारिश के महीने और उसके आगे थोड़ा महीना कफ का महीना आ जाता है तो ये बात पित्त कफ के महीने भी होते हैं जैसे शरीर है वैसे महीने तो इस महीने के हिसाब से सुबह काड़ा पी सकते हैं माने सुबह दूद पी नहीं है ना तो उसमें अरजुन की छाल का पाउडर डाल के पीजिए तो दो फायदे होंगे बविश्य के लिए आपको हर्ट एटेक फ्री होने की गारंटी बविश्य के लिए और अब तक आपने जो कच्रा खा लिया है इसके निकल जाने की गारंटी क्योंकि ये जो अरजुन की छाल का पाउडर है रक्त को सबसे ज़्यादा शुद्द करता है और कच्रा रक्त में ही सबसे ज़्यादा जमा होता है जिसको कॉलेस्ट्रॉल कहते है न वो कच्रा ही है तो अब तक आपके रक्त में जो कॉलेस्ट्रॉल जमा है इसको निकालना है बाहर तो अरजुन की चाल इसमें सबसे ज़्यादा उपयोगी है और सौभागे की बात ये है कि 40 रुपई किलो मिलती है क्या बाओ? 40 रुपई किलो? 20 रुपई किलो 20 रुपई किलो अरजुन की चाल मिलती है और 1.500 रुपई किलो चाहे मिलती है और 1400 रुपई किलो काफी मिलती है और 20 रुपई किलो अर्जुन की छाल मिलती है तो कुछ तो होशियार बनिये, मारवाडी बनिये कुछ तो अपने रक्त में लाईए, मारवाड का, राजिस्थान का, गुजरात का तो 20 रूपए किलो की अरजुन की छाल नियमित रूप से आप पीजे मैं आपसे विनमरता पूरवक कह रहा हूँ कि आप सब अपने घर में तीन महीने ये जो नवंबर दिसंबर जनवरी अभी तो दिसंबर पूरा तो निकल गया लेकिन जनवरी अभी बाकी है तो 30 दिन आगे जनवरी के रोज सबेरे अरजुन की छाल का पाउडर दूद में डाल कर पीते रहिए और अगले साल का याद रखिए नवंबर दिसंबर जनवरी तो ये तीन महीने अरजुन की छाल पिया तो पूरे साल बर का कच्रा निकालता है और अगले सालों की गारंटी हर्ट अटेक फ्री क्वांटिटी कितनी रहनी चाहिए एक गिलास दूद तो आधा चमच अरजुन की छाल का पाउडर आधा चमच मने टी स्पून और इसमें अगर गुड मिलाएंगे तो बहुत अच्छा गुड गुड नहीं मिले तो एक गुड जैसी चीज आती है काकव काकवी आप समझते हैं गुड को बनने से पहले की स्टेज है वो तरल गुड होता है तरल गुड लिक्विड फॉर्म का गुड वो काकवी कहलाता है तो या तो काकवी या तो गुड नहीं मिले तो खांड खांड आप समझते हैं और कुछ भी नहीं मिले तो बूरा शक्कर क्योंकि बाग बट्टी जी की सूची में कहीं शुगर नहीं है क्योंकि शुगर बनती नहीं थी साड़े तीन अजार साल पहले गुड़ बनता था काकवी बनती थी खांड बनती थी बूरा बनता था चीनी बनना 200-200 साल से शुरू हुआ है जी मिश्री बहुत अच्छा आपने कहा मुझे भूल गया मैं आपसे पहले ही कहना चाहता है मिश्री मिठाईयों में मिश्री सबसे उचे स्थान पर है गुड़ से भी उची है मिश्री तो मिश्री मिले शुद्ध तो वो डालिए आपके अरजुन की चाल और दूद के में नहीं तो गुड़ डालिए नहीं तो काक्वी डालिए नहीं तो खांट डालिए अंत में कुछ नहीं मिलता तो बूरा डाली और बूरा वो वाला जो राजिस्थान में बनता है बिहार में बनता है उत्तर प्रदेश में यहां का नहीं चीनी को पीसके बूरा वो चीनी ह सोट है तो बहुत अच्छा है सोट जो है अर्जुन चाल सोट अगर मिला के उप्योग करें तो सर्वोत्तम वात नाशक काड़ा होता सर्वोत्तम अर्जुन चाल और सोट दोनों का ही गुण है वात को खतम करने का तो वात के रोगी तो जरूर पी हैं इसको और वात के रोग क कमर का दर्द, कंदे का दर्द, हर्ट अटेक, डाइबिटीज, ये सब बात के रोग है। तो मेरी बात तुरन समझ जाएंगे, दुई दल, दुई दल समझते हैं, एक दाल के जिसके, दुई दल के साथ दही का निशेद है। दुई दल के साथ अगर दही खाएं, तो अच्छा है, ना खाएं। लेकिन खा रहे हैं, तो दो बातों का ध्यान रखें। कि दही की तासीर बदलें, और उसकी तासीर को बदल कर, जैसी दाल है, वैसी तासीर करें। मनें दही का प्रोटीन कंटेंट बढ़ाएं वैसे तो है और ज़्यादा बढ़ा तो इसके लिए बहुत सरल उपाय है आपके रसोई में रसोई में तीन चीज़ें ऐसी हैं जो दही की तासीर को तुरंट बदलती हैं एक तो है जीरा जीरा दूसरा है सेंधा या काला नमक सेंधा या काला ये जो आज नमक आ रहा है इसकी बात नहीं कर रहा हूँ मैं आयोडीन युक्त नमक नहीं सेंधा नमक या काला नमक तीसरी है अजवाइन तो मेरा ऐसा निवेदन है कि अगर आप ताक पी रहें दाल चावल के साथ तो अजवाइन का जीरे का बगहार ले ले और थोड़ा सेंदा नमक डाल ले फिर पी ले अजवाइन जीरे का बगहार लेकर बगहार लेना तो आप समझते हैं न बगहार शब्द तो बगहार ले ले अजवाइन जीरे का और थोड़ा सेंधा नमक फिर ताक पिये, महाने मज्जिगे पिये माने मठ्था पिये अद्रक अद्रक की जगे सूट दही में कभी अद्रक यूपयोग नहीं होता सूट उपयोग होता अद्रक और सूट में थोड़ा अंतर है सूट तो अधरक से ही आता है लेकिन सूट का गुण अधरक से जादा है फ्रूट्स खा सकते हैं भरपेट वैसे फ्रूट्स का बागवट्टी जी कहते हैं सुबह खाएं खाली पेट तो सबसे अच्छा माने नाश्टा ही फ्रूट का करें जूस भी पेइना है तो फ्रूट का पी है तो सुबह का समय फ्रूट्स के लिए सबसे अच्छा है लेकिन बाकी समय में भी आप फ्रूट्स कभी भी खा सकते हैं जो प्रकरती के द्वारा पकाया गया प्रकरती के द्वारा पकाया गया माने केलशियम कारवाइड मिलाके नहीं पकाया गया हाँ बिल्कुल चाच शरीर के लिए ठंडा करता तो बच्चों को भी दे सकते हैं दे सकते हैं जी दे सकते हैं बिल्कुल अजवाइन डालके बच्चों को तीन महिने के बच्चे को अजवाइन की छाच दी जा सकते है और गर्म पानी पानी जो आपने का थोड़ा गुंगुना पिना चाहिए हर मौसम में पी सकते हैं गर्मी के मौसम में भी गर्मी के मौसम में थोड़ा इसके लिए आप छूट ले सकते हैं आप चूंकि मदरास में रहते हैं इसलिए छूट ले सकते हैं गर्मी के दिनों में सबेरे का पानी तो गुनगुना ही रखिए बाकी दिन का पानी अगर आप पिएं तो मिट्टी के बरतन का भी पी सकते हैं सन बर्न सन बर्न के लिए लार बहुत अच्छी है देखिए आप मेंसे किसी भी माता या बहन को डार्क सर्किल की समस्या हो आँखों के नीचे काले-काले गेरे हैं नियमित रूप से सुबह उठकर अपने लार की मालिश करते रहिए आपके सारे डार्क सर्किल बिल्कुल चले जाएंगे फैर एन लबली से ज़ादा प्रभावी है मट्की का जो पानी होता है गर्मियों मैं राजस्तान में थंडी से थंडी मट्की लाके हम पीते हैं तो इतना थंडा पानी प्ये हैं या नहीं जो मिटी के घड़े का पानी है वो रूम तापमांज से थोड़ा ही कम है हैं यह चार डिगरी का होगा तीन डिगरी का होगा यह बहुत थंडा है